नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। आप यह देख रहे हैं कि यह पक्षी हैं प्यारे प्यारे, किस प्रकार से अन्न खा रहे हैं। यह नेचुरल हमारे घर में आते हैं और अनेक प्रकार के पक्षी आते हैं। गिलहरी आती है, अनेक प्रकार की चिड़ियाएँ आती हैं, कौए आते हैं। सभी ये कम से कम एक से आधा किलो तक का चावल अनाज खा लेते हैं। इसके साथ साथ यह जो रहते हैं, फल फूल के साथ आपका मीठा, नमकीन, बिस्किट आदि सभी चीज़ें खाते हैं और इन्हें हम लोग खिलाते हैं। ये झुंड के झुंड आकर के खाते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, पशु पक्षी भी हमारे जीवन का अभिन्न अंग हैं। आप भी अपने घरों में यदि व्यवस्था है तो ज़रूर पक्षियों के लिए दाना पानी ज़रूर उन्हें खिलाना चाहिए। इसके पीछे भी हमारे शास्त्रों में, धर्म शास्त्रों में बड़े बड़े कारण बतलाए गए हैं। अब यहाँ पर देखिए, यह गिलहरी है और ये किसी प्रकार की बहुत बड़ी चिड़िया टाइप, कबूतर टाइप का है ये। ये भी आता है, इसके दोस्त भाई भी आते हैं। ये सभी दाने चुगते हैं और लड़ाई झगड़ा भी करते हैं। और ये क्या करते हैं, यदि इनकी बिरादरी का जो कोई नहीं रहता है तो उसे भगा देते हैं, अपने साथ जो रहते हैं उन्हीं को ये खाने देते हैं। तो इस प्रकार से पशु पक्षी भी ये सारी चीज़ें समझते हैं। ये देखिए आप, झुंड का झुंड ये खा रहे हैं, इनको दूसरों को इनने अलग कर दिया। पशु पक्षियों को दाना खिलाने के पीछे क्या रहस्य है? जी हाँ दोस्तों, धर्मशास्त्रों में अनेक जानकारियाँ दी गई हैं। कहा जाता है कि जब हम अधिक पीड़ाओं से, कष्ट के दौर से गुजरते हैं तो हमें पक्षियों को दाना खिलाना चाहिए। शास्त्रों में सात प्रकार के अनाज खिलाने का विधान दिया गया है। यदि आप सात प्रकार का नहीं खिला सकते हैं तो कम से कम एक प्रकार का एक मुट्ठी अनाज तो ज़रूर ही डाल सकते हैं पशु पक्षियों के लिए, ताकि इनका भी भला हो और यह हमारा भी भला करते हैं, क्योंकि यह भी परमात्मा के स्वरूप ही हैं। लेकिन भिन्न भिन्न कारणों से अलग अलग योनियों को व्यक्ति भोगता है, इसी प्रकार से यह समझा जाता है, क्योंकि चौरासी लाख योनियाँ रहती हैं, उसके बाद ही हमें मनुष्य जन्म की प्राप्ति होती है। जी हाँ दोस्तों, इसी के साथ जैसे शनि, राहु, केतु, यह जो पाप और क्रूर ग्रह रहते हैं, आपने देखा होगा, इन सभी के वाहन जो रहते हैं पक्षी ही रहते हैं। तो जब भी हम इन्हें दाना खिलाते हैं तो हमारे शनि, राहु, केतु जो हैं शांत होते हैं और जितना अधिक ये आपके यहाँ दाना पानी खाते हैं उतनी आपके घर परिवार कारोबार में तरक्की के योग बनते हैं, क्योंकि ये पक्षी हमारे बड़े बड़े संकटों को भी दूर और काटने की ताकत रखते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, पशु पक्षी हमारे जीवन का अभिन्न हिस्सा है। शास्त्रों के अनुसार भी इनका बहुत महत्व बना बताया गया है।
आप बड़ी बड़े संकट परेशानियों में रहते हैं तो अवश्य ही अपने घरों पर जो है पक्षियों को दाना खिलाएँ और पक्षियों के दाना खिलाने से मिलने वाले पुण्य को अर्जित करें। ये बड़े बड़े कष्ट, बीमारी, अजारी, आपकी परेशानी, इन सारी चीज़ों को ये दूर करते हैं और किसी न किसी रूप में हमें इसका जो है शुभ फल प्राप्त होता है। आपको आर्थिक तंगी चल रही है, उससे आपको लाभ मिलता है। कोई बड़ी बाधाएँ, समस्याएँ चल रही हैं, वह दूर होती हैं। तो इस प्रकार से अनेक प्रकार के लाभ हम देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात है, जब इन्हें दाना खिलाते हैं तो हमें स्वयं में भी बड़ी खुशी महसूस होती है। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। नमस्कार। आप हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न वास्तु के साथ साथ शेयर मार्केट के एस्ट्रोलॉजी के लिए भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, जिसमें आप gold, silver, Nifty Nifty bank, crude oil आदि का दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन भी प्राप्त कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।